Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मुझे मालूम है, श्रद्धा सबूरी श्रद्धा सबूरी, ये सुन सुनकर थक गए हो ना? मैं जानता हूँ कि दुख जब इतने बड़े हो तो ये चीज़ें भी कोई मायने नहीं रखती। क्यों रो रहे हो? तुम्हारी ज़िंदगी में दुख नाम की कोई भी चीज़ नहीं रह जाएगी। मेरा नाम रटते रहो। तुम्हारे सारे संशय मैं ज़रूर दूर कर दूँगा। दुविधा तुम्हारी शीघ्र ही समाप्त हो जाएगी। मुझे तुम्हारी हर परिस्थिति की, चाहे सुख हो या दुख हो, खबर रहती है हमेशा। मैं ही तुम्हारी भंवर में फंसी नैया को बाहर ज़रूर निकालूँगा। मैं तुम्हारी नैया का खेवनहार हूँ। मैं तुम्हारी बीच भंवर में इस नैया को डूबने नहीं दूँगा। मुझ पर दृढ़ विश्वास रखो। मैं हर घड़ी तुम्हारे साथ हूँ। मेरा साया तुम्हारे सर पर सदा है। तुम्हारी सारी बिगड़ी मैं ज़रूर बना दूँगा। जब तुमने अपने जीवन का भार मुझ पर सौंप दिया है, फिर अब तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे। तुमने कभी किसी के साथ गलत नहीं किया है, बुरा नहीं किया तो आपके साथ कभी बुरा नहीं होने दूँगा मैं। काम पूरा होने में समय ज़रूर लग रहा है, लेकिन सब बहुत अच्छा ही होगा। अंत में सफलता तुम्हें ज़रूर मिलेगी। हर चीज़ के लिए, जिसके लिए भी तुम मेहनत कर रहे हो, शीघ्र ही उसकी खुशखबरी तुम्हें मैं सुनाने वाला हूँ। और ध्यान रखो, जो जीवन में सबसे अलग रास्ता चुनता है, उसे ही तकलीफों का सामना अधिक करना पड़ता है। लेकिन जब अलग रास्ता तुमने चुन ही लिया है तो अकेले पड़ ही गए हो। हिम्मत बिल्कुल भी मत हारना, बिल्कुल भी पीछे मत हटना, क्योंकि लोग तुम्हारा मजाक उड़ाने में देर नहीं लगाएँगे। क्योंकि तुमने मेरे साथ के कारण ही अकेले चढ़ने का रास्ता चुना था। परेशानी अब कितनी भी आए, हारना मत। शायद अगर तुम भीड़ के साथ चलते तो सब तुम्हारा साथ दे देते। और तुम अकेले ही यहाँ तक चलकर आ गए हो तो आगे भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। अकेले हो तुम, लेकिन डरपोक नहीं हो, याद रखना। जटिल से जटिल समस्याएँ तुम्हारे कुछ नहीं बिगाड़ सकती, तुम्हें हरा नहीं सकती हैं जीवन में। और अपने जीवन में बहुत ज़्यादा अकेला महसूस करो यदि तो अपना मित्र, अपना सखा मुझे बना लिया करो। भगवान को बना लो, जिसे भी तुम मानते हो उन्हें बनाओ, जो कुछ बताना चाहते हो उन्हें बताओ। जितनी इस दुनिया में भीड़ बढ़ती जा रही है, उतना ही व्यक्ति अकेला होता जा रहा है। हर घर में, हर परिवार में कोई ना कोई ऐसा ज़रूर है जिसे अकेलापन महसूस होता ही है। कोई बात करने के लिए नहीं है, जाए तो जाए कहाँ व्यक्ति। यही कारण है दुखी रहने का। जो बताना है मुझे बताओ, मुझे अपना सब कुछ मानो, मैं तुमसे बातें करता हूँ। कोई नहीं है जीवन में कुछ सुनने सुनाने के लिए तो मुझे सुनाओ अपनी बात, मैं सब सुनता हूँ तुम्हारी। अपने सुख दुख मुझसे साझा किया करो, मैं उसका हल भी दूँगा और उसका निवारण भी जल्दी कर दूँगा।
जब मैं तुम्हें भरोसा दिला रहा हूँ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मेरा यकीन करो, मैं तुम्हें हर क्षण, हर मुश्किलों से बचाता भी हूँ। तुम्हें किसी भी बात की चिंता या परवाह करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब तुम ईश्वर के प्रभाव से जुड़ोगे, प्रेम करोगे उन्हें, तो कुछ ही दिनों के लिए ही जुड़ पाओगे, क्योंकि किसी का प्रभाव जो है वो एक ना एक दिन समाप्त हो ही जाता है, कम हो जाता है। लेकिन यदि तुम ईश्वर के स्वभाव से जुड़ोगे, प्यार करोगे, तो वो तुम्हारा कभी भी कम नहीं होगा। लोग अपनी इच्छा पूर्ति के लिए सिर्फ मालिक से जुड़ते हैं, मनोकामना पूर्ण होगी या दुख दूर होंगे इसलिए उनसे जुड़ते हैं, उनके प्रभाव से जुड़ते हैं। अगर ईश्वर के स्वभाव से जुड़ोगे तो मालिक के साथ तुम्हारा रिश्ता एक मजबूत बनेगा, तुम्हारा प्रेम उनके प्रति कभी भी कम नहीं होगा। ईश्वर को जानिए, वो बहुत कृपालु हैं, दयालु हैं, वो बिना कुछ कहे तुम्हारे दिल की बात जानते हैं, आपकी हर पल रक्षा कर रहे हैं वो। नहीं तो आज तुम न जाने क्या होते, कहाँ होते। यदि तुम ये जानोगे तो तुम सदा उनके साथ जुड़े रहोगे। इंतजार करो, तुम्हारे जीवन में भी शीघ्र ही उजाला होने वाला है। इसलिए कभी भी अपने प्रति या अपने ईश्वर के प्रति संदेह मत लाया करो, संशय मत लाया करो मन में। सब कुछ सही होने वाला है, सब मैं ठीक कर दूंगा। बस दृढ़ता से विश्वास करते रहो, मजबूत बनो। जमाने में किसी की मजाल नहीं तुम्हें हरा पाए या तुम्हें डरा पाए, अगर तुम अपने आप से नहीं हारते, खुद से नहीं हारते। इसलिए परिस्थितियों का डटकर सामना करते रहो। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, मेरा आशीर्वाद सदा तुम पर बना रहेगा। हमेशा खुश रहा करो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।